ही फ्रेंट्स माई नेम है शांसुतियरी और आज हम लोग बात करने वाले हैं महिंद्रा थार के बारे में तो महिंद्रा थार के बारे में सब कुछ जानने के लिए इस वीडियो को लास तक देखेगा और अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि प्लिक कीज़े और उसके पास हमें बैल आइकन हो से क्लिक कीज़े ताकि मैं जब भी ने वीडियो दाड़ने हो तब तक डिरेक्ट नोटिफिकेशन पहुँच जाया और अगर यह वीडियो आपको पसंद आहे तो लाइक कीज़े और ना पसंद आहे तो तुरन डिसलाइक तो चलिए आगे बढ़ते हैं बात करते हैं महींदरा ठाहर की सारे वेडिन्स के बारे में तो इसमें टोटल थीन एरियेंट्स हैं और मैनुल है तीनों की ट्रांसपेसनल सिस्टम और माइलेज की बात करें तो तीनों की माइलेज आपको 13 km per liter यानि लगवग 13 km per liter की आपको माइलेज में लेगी है बात कर लेते हैं इन तीनों की प्राइस की तो यहां पर जो इसका बेस मॉडल है डी आई टू विल ड्राइब बियस पॉर इसकी प्राइस है साथ लाग पचास जार रुपए आपको खर्च करने पड़ेंगे इसके लिए तो चलिए आज लोग बात करने वाले हैं महिंद्रा इसका सेकंड मॉडल है जिसकी प्राइस है साथ लाग क्यान वहजार रुपए सबसे पहले बात करते हैं इसके सेफी फीचर के बारे में तो यहां पर आपको एयर बैग यह सारी चीज़ें कुछ नहीं मिलते इसमें और ब्रेकिंट एक्शन की बात करें तो एंटी लॉग ब इसमें अबिडी बीडी यह सब्सेदा नहीं मलती है और यहां पर फोर वील राइव मिलती है मैंवल सेफ लिवर और लॉप न सेग्रेटी सेक्षें की बात करें कि यहां पर इंजियन इंडियर वगरा नहीं मिलता है कंफोर्ट कंविनियंस में भी आपको ऐर कंडिशन वग नहीं बात करते हैं इसके स्टोरइ शेक्षन की तहन पर क कफोडस वगरा नहीं मिलता है और डॉर्विंडोस मिर्स और वाइबт की बात करें तरह आपको एचिस्टिबल और इंटियर दिए की ब्लाक है और ऊड्रिडेग अप्नर इंटर्नल अडै और ब्लाक है रहाँ ब्र तो से अर्चहरो से विन्ट में खेरी चождम सी ठीड है यहां फेयल complet के लिए चोने मिलबु तर माद कर दें में legal है और प suffer पर चौने चोने स्वेस्चार eln रखाया है और म्यमें खेर बाकार करते हैं अफ्रिंड लाकुरण से बीष्ट यह 7,37,000 रुपए की टाटा नेक्सन 7,5,000 रुपए यहां पे निसान माइक्रा 6,88,000 रुपए मारूती सुजुकी अड़िया 7,77,000 रुपए की मलती है तो यह थे सारे फीचर्स अभी हम लोग बात करते हैं इसके सारे स्पस्पिकेशन के बारे में मैं सबसे पहले बात करते हैं इसको लंबाई की 3,7 m की इसको लंबाई है वेट से यहां पर 1,6 मीट्र की मिलेगी उचाई 1,9 मीट्र की और हुईल बेस 2.4 up ग्राउन क्लेरंस 187 म्यमेट्रेंस की ग्राउंड क्लियरंस है, कववेट की बात करें तो 1750 किलोग्राम यानि लगभग 1750 kg की इसकी कववेट है, क्यापसिटी की बात करें, तो तीन दर्वाजे इसमें, 7% की बैटने की कैपसिटी है, सेटिंग कैपसिटी, और 2 रोज यहां पे सेटिंग रोज दी गई है, फ्य इंजिन टाइप मिलता है, और मैक्सिम पाउर की बात करें, तो 63 BSP at the rate of 3200 APM का मैक्सिम पाउर मिलता है, मैक्सिम टॉक की बात करें, तो यहां पे आपको 195 Nm at the rate of 1400 APM का मैक्सिम टॉक मिलता है, 13 km per लिटर की इसकी माइलेज है, टबो चार्ज़े इसका टबो चार्जर और इसका टबो चार्जर लगा हुआ है, 5 gears है इसमें और transmission type manual है, 4 wheel drive या all wheel drive आप कह सकते हैं, drive train है, और 4 cylinders in line दियागा है इसमें, cylinder configuration is SOHC, और bow by stroke की बात करें, इस cylinder की bow by stroke है 88.9 mm by 101.6 mm, बात करते हैं, इसके suspension front की यानि अगले suspension की, तो यहां पे आपको leaf spring with shock absorbers मिलते हैं, और same suspension आपको rear मिलता है, मतलब leaf spring with shock absorbers, बात करते हैं, इसके front brake type की यानि अगली brake की, तो यहां पे आपको disc मिलेगी, और drum है इसकी, इसली brakes, rear brake type, बात करते हैं, इसके minimum turning radius की, that is 6.28 meters, और post-state collector की steering दी गई हैं, wheels यहां पे steel rims की है, front as rear type की measurement है, 235 by 70 R16, तो यह थे सारे classification features, और अग sunny beach, और campaign, और Arctic white, यह की color options आपको मिलते हैं, so friends, this was Mahindra Thor, Di4WD, DS4, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, तो like करिए, ना पसंद आई हो, तो dislike करिए, कोई भी सवाल या सुझाओ, इस वीडियो से related, या घाड़ी से related, तो वीडियो के comment में mention कीजिए, मैं उसका reply जरूर करू कीजिए, और उसके पास में bell icon से click कीजिए, ताकि मैं जिब बेने वीडियो दलू, तब तक direct notifications पहुंच जा, so thank you for watching this, bye